नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। दल बदलने की राजनीति हम सब ने बाखूबी तरीके से देखा है। कौन पार्टी कब किसके साथ चली चला जाए ये भी हम सब ने देखा है, कब किसकी सरकार गिर जाए ये हम सब ने देखा है। और इसीलिए कभी कोई पार्टी को अहंकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि कौन विधायक कब बिक जाए ये भी कोई नहीं जानता है। जनता के सवालों का जवाब नेताओं के पास होता नहीं है। ताज़ा मामला आप सबके सामने ही है, वो है महाराष्ट्र से। शिवसेना की सरकार दाव पे लग चुकी है, संकट में आ गई है, कभी भी सरकार उनकी गिर सकती है। हम सब जानते हैं एकनाथ शिंदे ने जो है एक बगावती तौर अपना लिया है और 40 विधायकों के साथ कभी गुजरात, कभी सूरत और कभी गुवाहाटी अपना जो है दौर दौरा कर रहे हैं। इन सब के बीच में कभी कमलनाथ जा रहे हैं मनाने के लिए, तो क्या आप सवाल ये है sonia gandhi जाएंगी, एक सवाल ये। इस बीच में जो खबर आ रही है वो आप दर्शकों को बता दें पहले, कांग्रेस के कारण शिवसेना से बागी हो गए हैं एकनाथ शिंदे। दो दिन पहले आदित्य ठाकरे और संजय राउत से हुआ था तगड़ा झगड़ा। यही है, यही सुनाने के लिए मैं आपको बता रहा था कि आज जो कांग्रेस कांग्रेस, शिवसेना और एनसीपी में दरार पैदा होने वाली है, क्योंकि सरकार गिरने वाली है, और इसका जो सबसे बड़ा जड़ है, आपको तमाम मीडिया चैनल अलग अलग वजह बताएगा, लेकिन मेन जड़ यही है कि एकनाथ शिंदे की नाराजगी और उसकी वजह कि संजय राउत और ठा, आदित्य ठाकरे में असहमति होना, नाराजगी होना, अंतरकलह होना, और इसीलिए आज cm uddhav thackeray की हाल ये हो गई है। महाराष्ट्र सरकार गिरेगी या गिर गिर कर बच जाएगी या बच बच कर गिर जाएगी, ये कहना मुश्किल हो गया है, क्योंकि पूरी तरह से वो अपनी बगावती तौर अपना रहे हैं और पीछे हटने के लिए राजी नहीं हो रहे हैं। क्या कमलनाथ तो आज जा रहे हैं मिलने के लिए cm uddhav thackeray से, क्या sonia gandhi जाएंगी? और उन्हें जाना चाहिए, और इसीलिए क्योंकि ऐसे वक्त में साथ होना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं होंगी तो जो भी एक सहयोगी के साथ सरकार है वो कब गिर जाए कोई पता नहीं है। आखिर में मैं तो यही सिर्फ कहना चाहूँगा कि आज के दौर में यही हो गया है, और पहले भी था लेकिन आज ज़्यादा हो गया है, नेता विधायक आज अपने फ़ायदे के लिए कैसे बिक रहे हैं, खुला मंजर देखते रहिए और उस सपनों को भूल जाइए जो जनता के पूरा करने के लिए जो है आपसे वोट मांगने आते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते हैं SPN9NEWS। नमस्कार।